हेलो दोस्तों तो आज हम discuss करने वाले हैं surface roughness symbol देखिये roughness के कुछ symbols है कि roughness कितनी है उसमें किस तरह से है उसकी direction क्या है ले की तो वो सारा कुछ discuss करेंगे क्योंकि देखे जब हमें कुछ symbol बनाना होता है इस तरह से बनाना होता है कि अगर पढ़ने वाला देखने वाला उसको समझ जाए फटक से उसके बारे में जल्दी से समझ आ जाजए कि ये है क्या ठीक है तो symbol बड़ा ही असान बनाया है देखे surface roughness का symbol इस तरह से दिखाया होगा और इसमें देखे ये बनाया गया है surface और इस तरह से ये shape बनेगी एक टिक की तरह और हमेशा क्या करेंगे इसकी जो length होगी यहां से लेकर यहां तक की अगर ये length 1 है तो इसका 3 गुना ये length होगी तो इसकी 3 गुना ये length होगी तो 3 गुना बनाया गता है तो इस तरह से होता है ये ये basic fundise का की इस तरह से इस symbol को बनाया गया है और अब इस symbol को समझते है कि किस तरह से है देखे अगर सिदा इस तरह से बना हो tick और यहाँ पर कुछ भी ना बना हो बीच में तो इसका मत्रब है कि ये आप machining कर सकते हो किसी भी तरह की किसी भी तरह की machining कर सकते हो आपको कोई भी restrictions नहीं है तो कोई भी machining कर सकते हो कोई आपको restrictions नहीं है रोकने मेला कोई नहीं आपको second चलते है अगर इस तरह के sign आजाए कि ये टिक है और उपर इसको बंद कर जाए तो ये क्या हो जाएगा कि ये machine के थू होगा मतलब इसमें material remove होगा इस process में क्या होगा कि material remove होगा ही होगा तो material remove होगा और अगर इसमें एक circle इसतरह से बनाए जाए तो इसका मतलब है कि इसके उपर जो होना है प्रोसेस उसमें मटीरियल रिमूव नहीं होगा मटीरियल रिमूव नहीं होगा यह याद कर लो रिमूव नहीं होगा उसकी जो प्रोसेस है वो ऐसी होगी कि उसमें material रिमूव ना हो जैसे कि हम कहलें forging है forging है casting है इसमें हमने क्या करना है कि उसका surface ऐसा है कि material रिमूव नहीं होना तो हमारे पास इस तरह से symbol बनते हैं अगला symbol हमारे पास पूरा समझाने वाला जो है surface roughness symbol में वो यह वड़ा है अब इसमें यहां पे देखो A, B, C, D, E दिखा हुए तो यह सबका अलग-लग मतलब है A का मतलब होता है roughness value तो हम roughness value यहां पे लिखेंगे अब जितनी उसकी roughness है surface की वो वाली value हम यहां पे लिखेंगे value होगा या symbol होगा कि कितनी roughness है इस surface की देखो अलग-लग requirement होती है कुछ कंपनियां यह चाहती है कि मेरा product एकदम shining हो उसमें बिलकुर भी roughness ना हूँ कुछ कंपनियां चाहती है कि यह product मेरा जो हां पे लगना है वहां इतनी ज्यादा दिक्कत नहीं है shining नहीं चाहिए मुझे product और उसमें roughness होगी थोड़ी पो तो कोई दिक्कत नहीं तो अलग-लग requirement है उसके हरसाब से वो बोलते है कि हमें इतनी roughness वाला मुझे material चाहिए तो वो वाला roughness वाला material हमें बनाना पड़ता है तो वो roughness हम यहां पर लिख देंगे कि इतनी value वाली roughness यहां पर है ठीक है बी पर आ जाते हैं तो बी हमारा होगा वो होगा production method तो हम production method यहां पर लिखेंगे production method मालोग की आपने milling कर दी यहां पर तो milling यहां लग देंगी तो कौन से production method से बना है तो वह क्या milling हुई है यहां पर तो milling हुई है तो यहां पर milling लिख देंगे C पर आते हैं C हमारे पास है sampling length कि आपने जो sample लिया है जिस पर हमने इसको test करके बनाया है कि इसमें reference value क्योंगी हमें यह पूरा product है अब पूरा product उठाके थो न टेस्ट करना शुरू कर देते हैं हम क्या करते हैं sampling length लिलते हैं उस sampling length पर test करते हैं तो वह जो test करते हैं वह sampling length जो है वो यहां पर लिख देंगे कि इतने mm की मैंने sample length ली थी वह वाली sampling length यहां पर लिख देंगे तो next जलते हैं आगे C हो गया D देखिए D हमारे पास है direction of lay अब direction of lay क्या है कि हमारे पास जो roughness आएगी वो किस तरह से है इसके उपर दिखो अलग लग है आपने न कभी roughness देखना हो तो surface को उपर से touch करके देखो तो आपको खुद्रापन जो दिखेगा उसकी एक direction होगी direction किस तरह से होगी मैं आपको थोड़ा सा बता दू इसके बारे में अगर तो direction कुछ इस तरह से है कि यहां पर मैं दिखाता हूँ कि अगर मेरा इस तरह से surface है और यह लंबाई इस तरह से चल रही है और यह roughness इस तरह से आ रही है उपर तो यह parallel में आ गया तो आप हात लग इस तरह से अगर आजे तो तो यह perpendicular हो गया कि हमारे पास roughness जो है length मेरी इस तरह से है लेकिन roughness इस तरह से है तो यह perpendicular होगी तो circular भी हो सकती है तो उसके लिए जो symbol होंगे हमारे पास सब के अलग लग होते हैं आपने देखा होगा कि आप जब late machine पे काम करते हो तो late machine पे center से ह हम जब लगाते हैं tool को तो बाहर के और आते हैं तो उसमें क्या होता है कि roughness जो होती है वहाँ पे वो circular होती है तो वो देखना आप कभी तो वो सारे symbol जो है वो यहाँ पे हम लिखेंगे D पे कि हम मेरी यह direction of lay यहाँ मेरे पास roughness किस तरह की है ठीक है यह हो गया और किस तरह से हो सकता है कि आपने देखा होगा जो जिम में जाते हो ना जिम में हम रोड पकड़ते हैं रोड के उपर खुद्रा पन बनाया होगा ताकि यहां से पकड़ो तो वो इस तरह से cross बना देते हैं आपने देखा होगा इस तरह से तो यह जो बनता है इस तरह से तो हमारे पास है machining allowance की allowance कितने रखे हूँ है machining के लिए कितना allowance लिया था इसके लिए मैं अलग आपको एक वीडियो बना के दे दूँगा तो हर किसी के लिए जैसे हम मैंने direction of lay पे अभी आपको पूरा explain नहीं किया है इसके लिए मैं अलग वीडियो आपको दे दूँगा वहाँ पर आप देख सकते हैं ठीक है तो आगे चलते हैं देखिए अब देखो यहाँ पर जो symbol था ना ए पर ए पर हमें यह बोला गया कि roughness value आप roughness value यहाँ symbol कोई भी यूज कर सकते हो तो यहाँ पर यह value लिखी हुई है देखो आर ए रफनेस value आवरेज जो value आनी है माइक्रो मीटर में ठीक है माइक्रो मीटर में आनी है तो हमारे पास 50 25 12.5 यह value यह आप value लिख दो मैं लिख दू यहाँ पर देखो मैं लिख दो चलो 50 लिख देता हूं कि 50 इसनी roughness value है माइक्रो मीटर इसकी 50 है यह तो 50 लिख दो यह एन 12 लिख दो यह यह symbol ना दो लो symbol ना दो तो तीनों में से कुछ भी लिखोगे न तो उसका मतलब है है कि 50 उसकी roughness value है तो मेरे भाई हर कोई देश ने अपना अपना तरीक बनाया था तो हमें सब कुछ पढ़ना पड़ता है जो production method में चल रहा होता है आप company में आप जाओगे यह नहीं है ना local company छोटी सी company है वहाँ तो चलो आप चला लोगे कैसे न कैसे काम अगर multinational company है तो वहाँ पर अलगलग देशों से order आ रहे हैं अलगलग country से order आ रहे हैं तो वहाँ पर कोई पता नहीं कौन सा किस तरह सी यूज करें कुछ देश वाल यह कहते हो कुछ company वाले मैं सिंबल सरफ यूज करता हूं दूसरा कहता है ना यह यूज करता हूं तो हमें पता तो हमें यह वाले यूज करने हैं अब देखो 25 के लिए 11 12.5 के लिए 10 या इन दोनों में से देखो कुछ भी आजे तो एक triangle लगा के लिए 12 trip दो दीइमिस वैलिओ दो ट्रेंगल इमिस वैलिओ टीन ट्रेंगल इमिस वैलिओ 4 ट्रेंगल तो हमें याद करना भी असाने देखो सबको देखना आधा-धा हो रहा है वेल्यू ठीक है तो यहां पर 50 का अधा, 6.3 6.3 3.2 1.6 1.8 6.4 .2.. 0.1 0.5 0.025 आदा ओर लगाता रहा है आपको सिर्फ 50 से शुरू करना है आदा आदा करते जाओ लिखते जाओ उसके बारा ग्यारा दस नो आठ साथ छे पांच चार तीन दो एक यहां पर यह इस तरह से वेविनेस का सिंबल उसके पर एक ट्रेंगल दो ट्रेंगल तीन ट्रें सकते हो और इस सिंबल को अगर आप समझ के रख्यो हूँ तो आप सहीं इनजरनी forgiving कर रही हो ठीक ए देखो मैरे इंखना क्यूं है ये बड़ा ना fun that कि करना ही क्यूं है करना इसलिए कि यह सिंबल अगर बनाकर दे दिया ना किसी ने ठीक इस तरह से और इसके उपर कुछ value लिखी है 50 यहां लिखी है यहां M लिखा है मिलिंग लिखा है और यहां पे 25 लिखा हुए है और यहां पे मालो M लिखा हुए है यहां पे मालो D है जो यहां M लिख दिया और यहां पे मिशीन अलाउंसे लिख दिये कुछ है ठीक है 25 25 कुछ भी लिख दिया तो इसका मतलब ज पूर नहीं बता लगता है इस तरह से लेकिन एक इंजीनियर को पता होता है कि इस सिंबल का मतलब क्या है ठीक है और ये इंट्रिव्य परपस के लिए भी बहुत अच्छा होता है ये पता होना ठीक है अगर आपको इस टॉपिक के बारे में कुछ समझ आया है सही तरी के समझ जाया तो आप comment box में बताएं कि आपको समझ आया या नहीं आया और मेरी और बनाई videos अगर आप देखना चाहते हो तो मैं around अभी तक for 50 के around videos बना चुका हूँ अलगल topic पे subject सारे cover की हैं almost मैंने तो आप search box में लिखो topic का नाम और साथ में लिख जियो gear institute उससे क्या होगा कि अगर उस topic पे video बनाई है तो आपके सामने आ जाएगी अगर मैंने उस topic पे video बनाई है thank you thank you so much